Hey what's up guys, Parikshit back with another video. आज मेरे पास है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया वाले, मैं तो कहूँगा कि अंडर 3000 के सबसे बेस्ट दो ईयरफोन्स एंड दोनों आते हैं Realme के ब्रांड्स है। सो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास एक तरफ है realme buds air 2 and दूसरी तरफ है realme buds q2। और आज के वीडियो में मैं जल्द से जल्द बताने की कोशिश करूंगा कि दोनों में से कौन सा बेटर है। तो सबसे पहले आ जाते हैं बिल्ड क्वालिटी भी। तो यार दोनों की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनाई है। एक आता है ग्लॉस फिनिश, एक आता है मैट फिनिश। तो मैं बता दूं यार इसमें स्क्रैचेस आ सकते हैं realme buds air 2 में क्योंकि ये ग्लॉस है एंड यहाँ पे जो है आपको स्क्रैचेस वगैरह का कोई टेंशन नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा टफ है। बट लेकिन गाइज ये जो हिंज है ना यार, ये बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव है इसका एंड मुझे ये स्पेशली बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। So it totally depends upon personal preference, but मेरे हिसाब से यार I could go with realme buds air 2। Next चीज़ पे आ जाते हैं यार बड्स की क्वालिटी। तो मैं बता दूं आपको कि यार बड्स में आ जाता है realme buds air 2 का स्टेम डिजाइन एंड ईजिली आप ये जो पहनने के बाद कुछ इस प्रकार से आप दिखेगा एंड बहुत ही ज़्यादा जल्दी आप इसको पहन सकते हो। एंड स्पेशली इसमें स्टेम आता है तो अंदर घुसाने के लिए आपको टच सेंसिटिव जो पैनल है उसके ऊपर टच करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप realme buds q2 की बात करें तो यार आप यहाँ पर देख सकते हो कि फिट करना थोड़ा सा मुश्किल जाता है एंड ये इन ईयर डिजाइन के साथ आता है। तो इसका एक एडवांटेज ऐसा है कि यार जो फिट है वो थोड़ा सा ज़्यादा मतलब बाहर का आवाज़ कम आता है एंड realme buds air 2 की जो यार फिट है वो मुझे अच्छी लगी, लेकिन बाहर का जो नॉइज आइसोलेशन है वो थोड़ा सा कम रहेगा। दोनों में आपको मिलता है realme buds का जो है एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन, दोनों में सेम है, दोनों में जो ड्राइवर्स है वो दोनों सेम आएंगे एंड realme buds q2 जो है आपको इन ईयर डिजाइन के साथ आता है एंड ये स्टेम डिजाइन के साथ आता है। So that only depends on personal preference, but मुझे फिट जो है realme buds air 2 का ज़्यादा बेटर लगा। तो अभी आ जाते हैं सीधा साउंड क्वालिटी पे। तो मैं आपको बता दूं कि दोनों में भी सेम यार सेम ड्राइवर है, 10 mm वाला बेस बूस्ट ड्राइवर जो Realme ने दोनों में यूज किया है। दोनों में भी आपको सेम एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन मिलता है, दोनों का भी काम करता है गाइस। आपको बहुत सारे यूट्यूबर्स बोलेंगे कि नहीं काम करता है, लेकिन करता है, बट जो सोनी वगैरह का लेवल है उतना ज़्यादा नहीं करता है। अपार्ट फ्रॉम that यार साउंड बहुत ही ज़्यादा बढ़िया, दोनों में बेस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्लैरिटी वोकल क्लैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन बहुत अच्छा है एंड स्पेशली मैं कहूँगा यार 3000 के अंदर one of the best earphones है इन दोनों में से एक। आपके लिए कौन सा परफेक्ट है यही आज अपन सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यार realme buds air 2 का जो फिट है ओवरऑल क्वालिटी है वो मुझे ज़्यादा बेटर लगा because of the fit, but realme buds q2 में यार because of the shape मुझे लगता है कि यार बेस थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लगा एंड दोनों भी जो है आप ऐप में जाकर एक तो बेस बूस्ट कर सकते हैं एंड वॉल्यूम एनहांस वगैरह कर सकते हैं। आपको अगर फुल रिव्यू देखना है realme buds q2 का तो मैं यहाँ पर लिंक दे दूंगा, वहां पे जाकर आप देख सकते हैं। सो गाइस अभी आ जाते हैं लेटेंसी पे। तो मैं आपको कह दूं यार दोनों भी सेम है यार, अंदर में 5.2 ब्लूटूथ आपको मिल जाता है, इसकी वजह से लेटेंसी जो आपको जीरो मिलेगी on Android. And apart from that guys ये जो यार PUBG वगैरह आप खेलते होंगे तो आप ऐप में लो लेटेंसी मोड दोनों में भी आपको मिल जाता है, तो PUBG वगैरह आप एकदम बढ़िया खेल पाएंगे। नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो और इन सब पे यार आपको कोई भी लेटेंसी देखने नहीं मिलेगी एंड्रॉइड एंड आईफोन दोनों पे, तो ये यार थम्स अप है। अभी आ जाता है बैटरी लाइफ पे। तो मैं आपको बता दूं इसमें जो है आपको मिल जाता है realme buds air 2 में 25 hours and realme buds q2 में आपको मिल जाता है 28 आवर्स। अगर मैं इंडिविजुअली बड्स की बात करूँ तो मुझे लगता है realme buds q2 में ज़्यादा आपको बैटरी लाइफ मिलती है थोड़ी सी, बट ओवरऑल जो लॉन्ग टर्म में यार मैं कहूँगा दोनों में सेम ही है, 1-2 घंटे का डिफरेंस है। अभी आ जाते हैं माइक क्वालिटी पे। तो यहाँ पर यार बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी है क्योंकि Realme ने बोला है कि realme buds q2 में दोनों माइक्स का इस्तेमाल होता है टू कैंसिल the noise, लेकिन यार realme buds air 2 का जो स्टेम डिजाइन है वो उसको हरा देता है क्योंकि यार स्टेम डिजाइन जो है मुंह के पास रहता है तो आवाज़ यार मुझे लगा Realme buds Air 2 में ज़्यादा बेटर आता है। मैंने पर्सनली काफ़ी दोस्तों को कॉल करके पूछा तो मुझे लास्ट में सबने बोला कि यार Realme buds Air 2 का आवाज़ ज़्यादा बेटर आ रहा है, बट Realme buds q2 का भी आवाज़ अच्छा है, ख़राब नहीं है guys, don't get me wrong. लेकिन आपको mic quality and call quality ज़्यादा अच्छी चाहिए तो you can go with Realme buds Air 2। Features की अगर बात करें तो दोनों 5.2 के साथ आते हैं, दोनों में लेटेंसी कम है, दोनों में आप ऐप यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक इंपॉर्टेंट फीचर मिसिंग है Realme buds q2 में, शायद इसलिए इसका 500 रुपीज़ जो है कॉस्ट कम है, जो कि है इन ईयर डिटेक्टर। मतलब कि आप कान से निकालते हैं आपका जो म्यूजिक है वो स्टॉप हो जाएगा एंड कान में पहनते ही आपका म्यूजिक प्ले हो जाएगा। सो आपके लिए अगर ये वाला फीचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर आपके लिए कॉल क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो you can go with Realme buds Air 2। लेकिन अगर आप बजट में टाइट हो तो यार ले लो Realme buds q2। Description में लिंक दे दूंगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कभी कर दीजिए। I really hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो तक के लिए बाय बाय।